श्री गनेश आय नमो नमह, मित्रो अनोखा संगम पंचांग में आपका हारदिक स्वागत हैं, आज हम बात करने वाले हैं पंचांग के विशे में, आज के पंचांग में तिथी, वार, नक्षत्र, योग और करण की विस्तरिती जानकरी के साथ, आज का शुब समय अभिजीत महुरत, आशुब समय राहुकाल, आज के दिन और रात का चोगडिया और आने वाले दिनों के वरत और तहारों के बारे में पूरी पूरी जानकरी मिलती हैं, आये जानते हैं आज का शुब पंचांग पंचांग से पहले आज का सुबिचार, अगर आप चाहते हैं कि कोई चीज या कोई कार्य अच्छे से संपन हो तो उसे खुद करें, कोशिश करके हारना कोई विफलता नहीं, बलकि कोशिश नहीं करना सबसे बड़ी विफलता है आज की तारीख 15 जनवरी 2021 आज का वार शुक्रवार आज पोश महा के शुकल प्रक्ष की द्वीतिया आठ बच कर चार मिनट सुबह तक रहेगी, इसके बाद तृतिया तितिती प्रारंब हो जाएगी तंदरा जनवरी 2021 को सुर्य ओद्य का समह रहेगा, 7 बच कर 15 मिनट सुबह, सुर्यस का समय होगा, 5 बच कर 46 मिनट शाम को, चंद्रोडय नो बजी सुबह उद्य हो जाएगा और चंद्रास का समय 7 बच कर 69 मिनट शाम को होगा आज का नक्षत्र धनिश्था पांच बचकर 17 मिनट अगले दिन सभैत कहेगा इसके बाद सत्विशा नक्षत्र प्रारंब होगा आज की सूरे राशी है मकर आज की चंदर राशी मकर पांच बचकर 6 मिनट शाम तक रहेगी ततपश्चाद चंदरमा कुम्भ राशी में परवेश करेगा और चंदर राशी कुम्भ होगी आज का पहला करण कोलव 8 बच कर 4 मिनट सुभह तक रहेगा आज का दूसरा करण तयतिल 7 बच कर 50 मिनट शाम तक रहेगा आज का योग सिद्धी 8 बच कर 13 मिनट शाम तक रहने वाला है इसके बाद व्यतिपात योग उपरारम हो जाएगा दिशाशुल की बात करें तो आज पश्चिम दिशा में दिशाशुल है इसके निवारन के लिए दलिया वैगी खाकर प्रस्थान करें ऐसा करने से दिशाशुल का परभाव कम हो सकता है आये जानते हैं आज की सिध्धी योग के बारे में किसी भी प्रकार की सिध्धी प्राप्त करने प्रभु का नाम जपने के लिए यहाई योग बहुत उत्तम है इस योग में जो भी कारे शुरू किया जाएगा वह सिध्ध होगा अर्थात सफल अवश्य ही होगा यदि आपने सिध्धी योग में जनम लिया है कि संभावना आप में पाए जाती है आज का अमरत कालम योग 6.48 मिनट शाम से 8.24 मिनट शाम तक रहेगा आज का एशुप समय आज का राहुकाल 11.12 मिनट सुबह से 12.31 मिनट दोपहर तक रहने वाला है यमगंड काल का समय 3.9 मिनट दोपहर से 4.27 मिनट शाम तक रहेगा इन दोनों ही समय में किसी भी प्रकार का शुब और मांगली कार्य शुरू ना करें आने वाले कुछ महतों पुन्दित्यां इस प्रकार रहेंगी 15 जनवरी को माघ बीहू, 16 जनवरी को विनायक चतूर्थी और 18 जनवरी को सकंद सस्थी होगी वाहन खरीदने के समय में आज का वहुरत 15 जनवरी को 8 बच कर 4 मिनट सुबह से अगले दिन 7 बच कर 15 मिनट सुबह तक रहेगा इसके लिए नक्षत्र होगा धनिष्ठा और सत्विषा तिथी होगी तिर्तिया इसके बाद वाहन खरीदने का समय 24 जनवरी को 7 बच कर 13 मिनट सुबह से 10 बच कर 57 मिनट शाम तक रहेगा 15 जनवरी को दिन का चोगडिया में 4 समय 7 बच कर 15 मिनट सुबह से 8 बच कर 33 मिनट सुबह तक रहेगा लाब समय 8 बच कर 33 मिनट सुबह सी, 9 बच कर 52 मिनट सुबह तक रहने वाला है अमरित काल की बात करें तो 9 बच कर 52 मिनट सुबह सी, 11 बच कर 11 मिनट तक रहीगा शुब समय 12 बच कर 30 मिनट दुपहर सी, 1 बच कर 49 मिनट दुपहर तक रहीगा चर समय अर्थात समाने समय चार बच कर 27 मिनट शाम से पांच बच कर 46 मिनट शाम तक चर समय रहीगा रात के चोगडिया में लाब समय नो बच कर 8 मिनट शाम से दस बच कर 49 मिनट शाम तक रहीगा शुब समय 12 बच कर 30 मिनट मध्यरातरी से 2 बच कर 11 मिनट अगले दिन सुभह तक रहेगा अमरित कल का समय 2 बच कर 11 मिनट अगले दिन सुभह से 3 बच कर 52 मिनट तक होगा एक नई अपडेट नई वीडियो के साथ तब तक देखते रहें अनोका संगम का पंचांग और इसे जादा से जादा सब्सक्राइब करें शेर करें कमेंट करें लाइक करें वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद